कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Bhushan Science प्लस को और करें अपने फार्मा एंड Nursing का सपना साकार। Download the app now.
Bhushan science class में आप सभी को तहे दिल से स्वागत है। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं D.Pharmacy का एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है pharmacology. Pharmacology है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है किसी भी मेडिकल हो या पैरामेडिकल स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि इसमें जो है दुनिया के, है ना, वर्ल्ड के जितने भी डिजीज हैं उनका ट्रीटमेंट जो है इसी बुक में आपको मिल जाएगा। मीन्स जितने भी डिजीज हैं दुनिया में उनका जितना भी मेडिसिन है, है ना, मेडिसिन बोलो या ड्रग बोलो, ये जो है आपको pharmacology में मिल जाएगा। तो ये जो बुक है जो मेडिकल फील्ड है इसके लिए वरदान है। समझ रहे हो कि कोई भी डिजीज को ठीक करना है तो हमें pharmacology का जो है सहारा लेना पड़ेगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे मेडिसिन या ड्रग्स का जो है लिस्ट, उनका जो लिस्ट है, उनका जो यूजेस है, है ना, ड्रग्स का यूजेस, उनका जो, अ, साइड इफेक्ट है, सब जो है इसी बुक में मौजूद है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है pharmacology को स्टडी करना। और ये जो है ना कि कॉलेज लेवल पे, ये जो है सभी गवर्नमेंट एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। और ये जो है सभी, जैसे कि मेडिकल हो, एमबीबीएस हो, Pharmacy हो, Nursing हो, सभी, अ, जो मेडिकल, अ, अ, जो मेडिकल, अ, ये हैं, है ना, मेडिकल फील्ड है, इनमें जो है pharmacology का यूज होता है। तो जैसे कि बोला, आज हम पढ़ेंगे introduction, introduction and scope of pharmacology. आज हम इसको जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो pharmacology जो है ये मेनली दो वर्ड से बना हुआ है। Pharmacology जो है ये दो वर्ड से बना हुआ है। और ये जो है pharmacology ये जो है ग्रीक वर्ड से आया है ना, ग्रीक वर्ड से आया है। मीन्स pharmacology को ग्रीक के जो लोग हैं उनको ये जो है pharmacology को नामकरण किए हैं। और ये जो मैंने बोला आपको ये दो वर्ड से डिवाइड होता है। एक तो हो गया फार्माकन, फार्माकॉन, और दूसरा है, ये दूसरा है लोजी। लोजी का जो ग्रीक वर्ड है उसको हम बोलेंगे लोगस, ठीक है। तो इंग्लिश में हम इसको क्या बोलते हैं? इंग्लिश में बोलते हैं फार्माकोन का मतलब होता है ड्रग, है ना। और इंग्लिश में लोगस का मतलब होता है स्टडी। तो सिंपली यहाँ ड्रग का स्टडी करना ही pharmacology होता है, ड्रग का स्टडी करना ही pharmacology होता है। तो इसका डेफिनेशन ऐसा कुछ हो सकता है, definition of pharmacology, it is the branch of, it is the branch of medical science, medical science which deals with, which deals with study of, study of drug, study of drug in biological system, in biological system. और बायोलॉजिकल सिस्टम में हम जो ये ड्रग और उसका जो स्टडी कर रहे हैं ड्रग का, उसको हम बोलेंगे pharmacology. ठीक है, तो सिंपल डेफिनेशन यहीं से निकल के आ रहा है कि study of drug in biological system is called pharmacology. इतने आप समझ गए होंगे pharmacology क्या होता है, है ना। तो हम जो ये बार बार रिपीट कर रहे हैं pharmacology में जो ड्रग है, ड्रग है, तो ये ड्रग एक्चुअली होता क्या है, है ना। तो चलिए जानते हैं ड्रग जो है ये होता क्या है। तो ये जो ड्रग है ये भी जो है एक फ्रेंच वर्ड से आया है, ठीक है, फ्रेंच वर्ड से आया है। और फ्रेंच में ड्रग को हम बोलते हैं ड्रग्यू, D R A G U E, ड्रग्यू। और ड्रग्यू का मतलब होता है dry herb, dry herb. English में इसको हम बोलते हैं ड्राई हर्ब। ड्राई हर्ब का मतलब होता क्या है? देखिए, ड्राई हर्ब का मतलब होता है सूखे हुए पेड़ पौधे, उनके जो जड़ी है, है ना, उनके जो फ्रूट्स हैं, उन-, उनके जो फ्लावर हैं, उसको लेके हम जो है दवाइयाँ बनाते हैं। तो उसको क्या करते हैं हम, ड्राई हर्ब मीन्स इसको धूप में जो है सुखा देते हैं, धूप में जो है इसको सुखा देते हैं और इसका जो पाउडर बनाते हैं और सीधा जो है हम इसको मरीज को जो है, जो भी मरीज है, जिस बीमारी का मरीज है, उसको जो है हम इसको खिला देते हैं। ठीक है, तो यही होता है ड्रग। तो ये जो ड्रग है, है ना, इसका डेफिनेशन ऐसा कुछ हो सकता है। ड्रग जो है it is a chemical substance, it is a chemical substance which is used, ये यूज होता है किसके लिए, to treat, to cure, to mitigate and to prevent, डिजीज, ठीक है, प्रिवेंट डिजीज मीन्स जो डिजीज को ट्रीट करने के लिए, डिजीज को जो है क्योर करने के लिए, उसका मिटिगेशन करने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए डिजीज को हम जो है ये केमिकल सब्सटेंस जो ड्रग है उसको हम यूज करते हैं। समझ रहे हो? ट्रीट का मतलब होता है ठीक करना, क्योर करना मीन्स जड़, जड़ से जो है बीमारी को ठीक कर देना क्योर होता है। मिटिगेट मीन्स जो बीमारियों का जो सीवियरिटी है, है ना, जो सीवियरिटी है उसको जो है रिड्यूस कर देना, है ना, रिड्यूस कर देना, उसको बोलते हैं हम मिटिगेट। और प्रिवेंट है मीन्स प्रिवेंट का मतलब यह है डिजीज को जो है पहले से ही रोक के रख देना, उसको बोलते हैं हम प्रिवेंट। तो ये चार चीज जो है ये ड्रग जो है एक्चुअली करता है, ठीक है। तो जो ड्रग डिजीज को ट्रीट कर सके, क्योर कर सके, उसका मिटिगेट कर सके या प्रिवेंट कर सके, उसको हम बोलेंगे ड्रग। तो इतने में आप समझ गए होंगे ड्रग जो है ये केमिकल सब्सटेंस होता है, ठीक है। तो बस ये जो ड्रग है, ड्रग एक्चुअली कहाँ से आता है ये देखिए। जैसे कि हम हमारा जो आयुर्वेदिक सिस्टम में है, आयुर्वेदिक, आयुर्वेदिक सिस्टम में क्या होता है, हम कैसे करते हैं, जो आयुर्वेदिया हैं वो क्या करते हैं, सूखे हुए पेड़ पौधे से ही जो है पाउडर बनाते हैं, है ना, पाउडर बनाते हैं और सीधा जो है वो मरीज को खिला देते हैं किसी भी डिजीज के लिए, है ना। तो वैसे ही जो है ये डिजीज का उपचार होता है आयुर्वेदिक सिस्टम में। वैसे ही जो ड्राई हर्ब से है वैसे ही सेम सेम दोनों का एक ही काम है, है ना। लेकिन क्या होता है, ये आयुर्वेदिक सिस्टम जो है ये ट्रेडिशनल सिस्टम हो गया, बट जो अभी मॉडर्न Science में क्या होता है, मॉडर्न Science में मॉडर्न Science में क्या होता है, हम जो कोई भी पेड़ पौधा हो गया उसका जो है एक्सट्रैक्शन कर लेते हैं ना, एक्सट्रैक्शन कर लेते हैं उसका जो एक्टिव केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है। चलिए इसको, इसको जो है अलग एक पेज में समझते हैं ड्रग जो है ये कैसे केमिकल सब्सटेंस होता है। तो मान लीजिए ये एक ड्रग है, ड्रग है मीन्स एक ड्राई हर्ब है, और आयुर्वेदिक के हिसाब से बोलेंगे सूखे हुए पेड़ के पौधे, है ना, उसका जड़ी बड़ी सबको, तो इसको हम मान लीजिए पाउडर फॉर्म में कर दिए, और उसका जो है main, main active chemical constituent, chemical constituent इसको जो है हम क्या कर रहे हैं, इसको एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, तो हमें जो है प्योर फॉर्म में वो केमिकल हमें मिल जाता है, ठीक है। वैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे दूं, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे दूं तो एक एक जड़ी बूटियों का एक हर्ब है, उसको बोलते हैं हम एट्रोपा।
बेलाडोना। एट्रोपा बेलाडोना एक औषधीय जो है वो हर्ब है, पौधा है। उसमें क्या होता है, ये एट्रोपा बेलाडोना जो है इसको हम एक्सट्रैक्ट करके उसमें से क्या निकालते हैं, वेरियस केमिकल प्रोसेस से क्या निकालते हैं हम, एट्रोपिन। ठीक है, एट्रोपिन जो है ये एक एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट है, ये एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट है और ये बहुत सारे बीमारियों के लिए यूज होता है। जैसे कि आपको मशरूम का अगर पॉइजनिंग हो गया है तो उसको ठीक करने के लिए एट्रोपिन दिया जाता है। ठीक है, अगर आपका हार्ट रेट है ना, आपका हार्ट रेट अगर लो है, समझ रहे हो, अगर लो है तो उसको ठीक करने के लिए दिया जाता है। तो ये बहुत सारे यूजेस हैं एट्रोपिन के। तो यही से आप समझ सकते हैं जो ड्रग है वो एक केमिकल फॉर्म में जो है उसको हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, जो है फिर उसका जो प्योर फॉर्म हमें मिलता है वही जो है बहुत सारे डिजीज को क्योर करने में हेल्प होता है। तो ये जो है ये मॉडर्न Science का कंसेप्ट है, ये जो है मॉडर्न Science का कंसेप्ट, कंसेप्ट है। बट आयुर्वेदिक सिस्टम में, आयुर्वेदिक सिस्टम में हम क्या करते हैं, सिंपल जो है हम पेड़ पौधे का क्या बना लेते हैं, पाउडर बना लेते हैं और उसको जो है मरीज को खिला देते हैं, है ना, मरीज को खिला देते हैं किसी भी डिजीज को ट्रीट करने में। तो ड्रग का यही अल्टीमेट गोल है, जो मेन एम है किसी भी डिजीज को, है ना, किसी भी डिजीज को जड़ से ठीक करना ही ड्रग का इंपॉर्टेंट या मेन काम बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये pharmacology में भी यही, अ, जो गोल है वो सेट होता है कि डिजीज को कैसे क्योर किया जाए, डिजीज को कैसे ट्रीट किया जाए, है ना, डिजीज को कैसे मिटिगेट किया जाए या डिजीज को कैसे प्रिवेंट किया जाए। तो यही होता है pharmacology. तो आपने ड्रग समझ लिया अभी तक और जो है pharmacology होता क्या है वो समझ लिया। फिर चलिए बढ़ते हैं, ये डिजीज एक्चुअली होता क्या है ये भी समझ लेते हैं। डिजीज जो है ये नॉर्मल बॉडी फंक्शन, अगर आपका उसमें कुछ नॉर्मल बॉडी फंक्शन में है ना, नॉर्मल बॉडी फंक्शन में उसमें कुछ चेंजेस आ गए, है ना, जैसे कुछ चेंजेस आ गए तो उसको हम बोलेंगे डिजीज। यहाँ इसको हम ऐसे डिवाइड कर सकते हैं, डी का मतलब होता है ऑपोजिट, है ना, और ईच का मतलब होता है इजीनेस। मीन्स ईज का, इजी का ऑपोजिट होता है डिसीज, समझ रहे हो। मीन्स आपका जो नॉर्मल बॉडी फंक्शन है उसमें कोई तब्दीली या चेंजेस आ गए उसको हम बोलेंगे डिजीज। ठीक है, तो pharmacology जो है क्या होता है, ये interaction between, interaction between drug and biological system, biological system, इसको हम बोलेंगे pharmacology. मीन्स यहाँ जो ड्रग है और बायोलॉजिकल सिस्टम का जो इंटरेक्शन हो रहा है, आप जो ड्रग खा रहे हो, है ना, जब जो, जो ड्रग खा रहे हो उसके वजह से आपके बॉडी में क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं उसको हम पढ़ते हैं pharmacology. ठीक है, तो this is all about pharmacology introduction.